हेलो दोस्तों, GSTN ने एक नए E-Invoicing के FAQs रिलीज़ किए हैं 30 मार्च 2021 को, यानी रीसेंट FAQs रिलीज़ किए हैं। और जो FAQ रिलीज़ हुए हैं उसमें ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नए आ गए हैं, जो एग्जिस्टिंग FAQ थे वो तो है ही है, उनकी एक पीडीएफ है, उसके अंदर क्या करा है उन्होंने, जो FAQ एडिशनल है उसको ऐड कर दिए हैं। सो, आज की वीडियो का पर्पस है कि जो एडिशनल FAQ आए हैं उनको क्रक्स में समझना और उसके बारे में जानना कि उनके क्या इम्प्लीकेशन हो सकते हैं, और बहुत ही बेटर तरीके से आपके जो E-Invoicing में डाउट होंगे वो GSTN ने ट्राई किया है उसको रिजॉल्व करने का। तो I hope in FAQs से आपका अगर कोई E-Invoicing से रिलेटेड कोई डाउट पेंडिंग था आज तक, तो गवर्नमेंट के FAQ को ध्यान में देखते हुए आपका ये डाउट रिजॉल्व हो जाएगा। तो आइए इन FAQ को डिस्कस करते हैं और इनका क्रक्स समझते हैं with the simple reasoning, right. तो सबसे पहला FAQ आया है, for which entity sector e invoicing is not applicable. तो ये FAQ तो पहले से था, अब सिर्फ इसमें चेंज क्या किया है उन्होंने कि एक जी क्लॉज ऐड करके नीचे OIDAR जो सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, जो OIDAR services में रजिस्टर होते हैं, उनको ऐड कर दिया है। यानी उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया है कि जो OIDAR services provide करते हैं उन पे E-Invoicing एप्लीकेबल नहीं है। दूसरा है कि जो एंटिटी की टर्नओवर देखी जाती है, अगर आपकी एंटिटी की टर्नओवर 2021 में थ्रेशोल्ड से क्रॉस कर गई थी, जो E-Invoicing के थ्रेशोल्ड है, तो आपको E-Invoicing कब से एप्लीकेबल होगा? तो उन्होंने बोला कि E-Invoicing जो एप्लीकेबल होगा वो beginning of the next financial year से होगा। जिस फाइनेंशियल ईयर में भी आपके टर्नओवर एक्सीड कर जाएगी उसके नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के बिगिनिंग से आपका E-Invoicing एप्लीकेबल होगा। यानी अगर आपकी टर्नओवर 2021 में स्पेसिफाइड लिमिट से एक्सीड कर गई थी तो आपका जो E-Invoicing एप्लीकेबल होगा वो 1 अप्रैल 2021 से एप्लीकेबल होगा। उसके बाद अगला जो FAQ है उसमें इन्होंने बोला है कि जो जो टर्नओवर है, अगर E-Invoicing का आप नोटिफिकेशन पढ़ेंगे उसके अंदर टर्नओवर में मेंशन है कि aggregate turnover in any preceding financial year since 2017-18। So इसमें डाउट ये आ रहा था कि 2017-18 की मैं जो टर्नओवर लूंगा वो 1 अप्रैल 2017 से लूंगा या 1 जुलाई 2017 से लूंगा देखने के लिए। तो उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया है कि आपको 1 जुलाई 2017 से टर्नओवर को काउंट करना है, वहां से मतलब 17-18 की आपकी 9 महीने की टर्नओवर को देखा जाएगा E-Invoicing के पर्पज से। अगला है कि क्या आपको कोई लिस्ट ऑफ टैक्स पेयर मिल सकती है जिन पे E-Invoicing एप्लीकेबल है? सो, उन्होंने ये बोला है कि लिस्ट ऑफ GSTN जिन पे E-Invoicing इनेबल कर दिया गया है वो तो अवेलेबल है GSTN की E-Invoicing की साइट पे। हाउएवर ऐसी कोई लिस्ट नहीं है जिसमें कि उन्होंने ये बताया है कि इन इन इनवॉइसेस पे, इन इन एसेसीज पे E-Invoicing एप्लीकेबल है। तो इसका अगर मैं क्रक्स की बात करूं तो ऐसी कोई लिस्ट अवेलेबल नहीं है। अगला है कि मेरा जो, जब मैं आईआरपी पोर्टल या फिर E-Invoicing पोर्टल पे जाके देखता हूँ, अपना GSTN डालता हूँ, तो वहां पे मेरे लिए इनेबल फॉर E-Invoicing लिखा आता है, जबकि एक्चुअली में अगर मैं लॉ के अकॉर्डिंग अपना E-Invoicing का स्टेटस चेक करता हूँ तो मैं ये पाता हूँ कि मेरे पे तो E-Invoicing एप्लीकेबल ही नहीं है। तो ऐसा क्यों होता है? तो ध्यान से सुनिएगा, E-Invoicing जो एप्लीकेबल होता है वो टर्नओवर बेस्ड होता है, और जो आईआरपी आपका डेटा शो करता है वो क्या करता है, सिंपल आपकी GSTN से टर्नओवर फैच करके ये दिखा देता है कि आप एलिजिबल है कि नहीं। अब लेट सपोज मैं एक ऐसा ट्रेडर हूँ जिसकी सिर्फ और सिर्फ बी टू सी सप्लाई है और मेरी टर्नओवर 50 करोड़ से ऊपर है, तो मेरे पे तो E-Invoicing एप्लीकेबल है नहीं आज की डेट में। लेकिन अब क्योंकि आपकी टर्नओवर 50 करोड़ से ऊपर है तो वो जो आई आईआरबी पोर्टल है वो तो 50 करोड़ वाला नंबर के बेसिस पे उसने आपको एलिजिबल बता दिया। तो ऐसे में वो कह रहे हैं कि अगर आप लीगली ऑब्लिगेटेड नहीं है E-Invoice जनरेट करने के लिए तो आप उसको इग्नोर कर सकते हैं और इस E-Invoicing को नहीं करना आपको जनरेट, अगर लीगली आपको नहीं है एप्लीकेबल तो। उसके बाद अगला ये है कि हमारा बिजनेस के अंदर हमें नेगेटिव वैल्यूज भी शो करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल पेनल्टी हो गई या कोई डिडक्शन वगैरह करते हैं तो हम नेगेटिव अमाउंट शो कर देते हैं इनवॉइस में, तो उसको फिर E-Invoicing के पर्पज से हम लोग कहाँ सॉल्व, अ, शो करेंगे। तो उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया कि जो डिस्काउंट अमाउंट का जो उसमें, अ, कॉलम है उसके अंदर आपको अगर कोई भी इस तरीके का अमाउंट है जिससे आपकी टैक्सेबल वैल्यू कम हो रही है तो आइटम डिस्काउंट अमाउंट वाले कॉलम में आप उसको शो कर देंगे। अगला है we need to show abated value in the invoice, how to report in such a scenario. तो कई बार क्या होता है कि अबेटेड वैल्यू शो करनी होती है, जैसे कि रियल एस्टेट सेक्टर में भी अबे, अ, अबेटेड वैल्यू शो करनी होती है कई ट्रांजेक्शन में, तो फिर उस केस में हम E-Invoicing कैसे जनरेट करेंगे। तो इसको भी उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया है कि उस केस में जो E-Invoicing जनरेट करनी है वो आपको कैसे करनी है। विद एग्जाम्पल उन्होंने क्रिएट किया है कि लेट सपोज टैक्स लगने से पहले आपकी जो टैक्स वैल्यू है वो 10 लाख रुपीस की है, 1 करोड़ रुपीस की है, और अगर आप अबेटमेंट उस पर लगा लेंगे और 67% की जैसे अबेटमेंट है तो आपके स-, 67 लाख रुपए पे आपको टैक्स देना है। तो 67 लाख पे फॉर एग्जांपल अगर जीएसटी आपका 5 लाख रुपए आता है तो आपको कैसे शो करना है कि टैक्सेबल वैल्यू 67 लाख, जीएसटी 5 लाख और अदर चार्जेस में आपको वो 33 लाख रुपए शो करने हैं, सो that आपकी टोटल इनवॉइस वैल्यू 1 करोड़ 5 लाख शो हो जाए उसमें, राइट। सो आई थिंक ये क्लैरिफिकेशन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। उसके बाद है is E I N, I N V zero one. हाँ, I N V zero one में कई बार होता क्या है कि सप्लायर और रिसिपिएंट सेम स्टेट में होने के बावजूद भी वो आई जी एस टी एप्लीकेबिलिटी के लिए कहता है या फिर आई जी एस टी एप्लीकेबल होगा, ऐसा एक कॉलम है। तो ऐसा क्यों होता है? सो, उन्होंने क्लैरिफाई किया है कि ऐसे कुछ ट्रांजेक्शन्स हैं, ऐसे कुछ स्पेसिफाइड चीजें हैं जिसपे नोटिफिकेशन के थ्रू ये बताया गया है कि अगर सप्लायर और रिसिपिएंट दोनों सेम स्टेट में होंगी उसके बाद भी उस पर आई जी एस टी लगेगा। और उसका एग्जाम्पल जो ऑफिशियल FAQ में दिया गया है वो पीएसएलसी का दिया गया है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग सर्टिफिकेट्स का। सो, ऐसे सिनेरियोज हो सकते हैं जहाँ पे सप्लायर और रिसिपिएंट सेम स्टेट में हो और आईजीएसटी लग जाए, तो उसमें कोई भी, अ, वो वाली बात है नहीं। अगला है for generating IRN whether the GSTN of supplier and recipient should be active on system. So practically अगर आपका GSTN या फिर आपके रिसिपिएंट का GSTN इनएक्टिव मोड में है तो आप उनका E invoice जनरेट नहीं कर सकते हो। तो इन्होंने ये क्लैरिफाई कर दिया है कि उस ट्रांजैक्शन का E invoice जनरेट नहीं किया जा सकता। लेकिन जो मैंने प्रैक्टिकली देखा है कि आप GSTR 1 में अगर बी टू बी में उस GSTN को दिखाओगे तो कोई दिक्कत नहीं आती, बट उसका E invoice आप जनरेट नहीं कर पाओगे।
अगला ये कहने है कि कुछ ऐसे HSN हैं जो वैसे तो वैलिड हैं पर E-Invoicing का पोर्टल उसे एक्सेप्ट नहीं करता है, क्या पता उनके मास्टर डेटा में वो HSN ना हो। तो दोस्तों इसके लिए GSTN की जो 6 अप्रैल को एडवाइजरी आई थी उसमें भी क्लैरिफाई किया गया था और उसमें भी उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया है कि अगर ऐसा कोई HSN आपकी नज़र में आता है जो कि हमारा E invoice पोर्टल के मास्टर डेटा में अपडेटेड नहीं है, तो आप क्या करेंगे, GST के सेल्फ सर्विस पोर्टल पे जाके एक टिकट रेज करेंगे और उनको बताएंगे, और आपके टिकट के ध्यान में रखते हुए वो उस HSN को या फिर SSC को वहां पे अपडेट कर लेंगे। अगला है कि मेरे पास कोई भी ERP या फिर कोई GSP, SP या फिर API integration नहीं करवाया हुआ, मैं तो क्या करता हूँ गवर्नमेंट की ऑफलाइन यूटिलिटी डाउनलोड करता हूँ और IRN जनरेट कर देता हूँ। सो उसके बाद जो JSN file वहां से डाउनलोड होती, JSN file वहां से आती है, क्या आपको उसको अपने फ्यूचर रिकॉर्ड और फ्यूचर उसके लिए सेव करके रखना है कि नहीं रखना? तो इसका जो Crux है, Crux है कि रखना है, हम Crux की बात करते हैं, आपको उसको JSN file को संभाल के रखना है अपने पास। अगला है, एक बार आप E invoice जनरेट कर लेते हो तो उसके बाद PDF जनरेट करने का एक प्रोविजन होता है। तो वो ये पूछ रहे हैं कि जो PDF जनरेट होती है क्या वो वैलिड कॉपी हो गई, या फिर मेरे को can I generate invoice PDF from JSN से, क्या मैं अपनी सॉफ्टवेयर से दूसरी PDF भी जनरेट कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता। सो वो ये कह रहे हैं कि the tax payer can generate and issue invoice copy using his own system, but the condition is the invoice must have the particulars, mandatory particular as prescribed under the CGST और SGST rules। यानी मैंडेटरी जो चीजें हैं वो वहां पे होनी चाहिए, बाकी आप अपनी PDF वहां पे जाके जनरेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगला है कि I have generated IRN for an invoice. ये तो मेरे को लगता है बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो प्रैक्टिकली आता ही आता है, कई बार ही हो जाता है, क्योंकि IRN अगर आप एक बार जनरेट कर देते हैं तो आप 24 आवर्स के बाद उस IRN को कैंसिल नहीं कर सकते हो E-Invoicing पोर्टल से। और मानिए अगर आपने IRN गलत जनरेट कर दिया और 24 आवर्स बीत गए तो आप क्या करेंगे, अब आपके पास क्या चारा है? तो उन्होंने ये सिंपल बहुत अच्छी क्लैरिफिकेशन दी कि जो GSTR 1 रिटर्न है आपकी वो फाइनल मानी जाएगी, सेल्फ असेस्ड मानी जाएगी, स्टैच्यूटरी स्टेटमेंट, स्टेटमेंट है वो of the your outward supply. So जो GSTR 1 में आप डेटा डालेंगे वो फाइनल माना जाएगा। अगर E-Invoicing पोर्टल में आप कोई डेटा डाल चुके हैं और वो ऑटो पॉपुलेट होके GSTR 1 में आ रहा है और आपको वो डेटा नहीं चाहिए, मतलब आपकी बुक्स के हिसाब से वो डेटा वैलिड नहीं है, तो आप सिंपली क्या कीजिए, GSTR 1 में जाइए, उसको डिलीट कर दीजिए और अपने GSTR 1 को फाइनल फाइल कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे को लगता है ये बहुत ही रिलैक्सिंग क्लैरिफिकेशन दी है GSTN ने। अगला है, after generation of IRN is there any time limit for generation of e-way bill? क्या कोई टाइम लिमिट है? So the answer is no. But आप जानते हैं कि ई वे बिल आपको कब जनरेट करना है। अगर आपका सप्लाई ऑफ गुड्स में मूवमेंट इन्वॉल्व है, सप्लाई में movement, movement of goods involve है बेसिकली, राइट? सो आपको ई वे बिल जनरेट मूवमेंट से पहले करना ही पड़ेगा। उसके बाद है कि जो ई, ई, E-Invoicing की डिटेल है Uh, क्या uh, वो will the e invoicing detail push to GSTN system, क्या वो रिटर्न uh, में पॉपुलेट होती हैं? The answer is yes. तो वो तो हमें भी पता है कि पॉपुलेट होती ही है वो तो। E invoicing detail are getting auto populated into GSTR one होती है, तो क्या आपको उसको चेक भी करना है बिफोर फाइलिंग GSTR वन? तो the answer is yes, obviously आपको चेक करना है, आप कंप्लीटली उस पर रिलाई नहीं कर सकते, क्योंकि कई बार ये देखा जाता है, जैसे कि 6 अप्रैल जो GSTN के FAQ आए थे उसमें भी क्लैरिफाई था कि कई बार डिले होता है E-Invoicing पोर्टल के साइड से GSTR वन में डेटा फेच करवाने में, तो कई बार ऐसा हो सकता है कि उस डिले के चक्कर में आपका वहां पे करेक्ट डेटा रिपोर्ट ना हो, तो it is recommendatory कि you have need to check the data. The next question is कि आपका फॉर एग्जांपल मैं रिसिपिएंट हूँ, मेरे कोई सप्लायर है, मेरे सप्लायर मुझे ये कहते हैं कि भैया मैंने आपका इनवॉइस जो है E invoice पोर्टल में चढ़ा दिया है, लेकिन जब मैं अपना G S T R two A जाके देखता हूँ तो वहां पे तो वो इनवॉइस शो ही नहीं करता, तो ये क्यों होता है, क्या इस, इसमें प्रॉब्लम है? तो इसका प्रॉब्लम ये है कि देखिए जो हमारे G S T R two A में डेटा शो होता है वो E invoice पोर्टल से नहीं होता, वो G S T R one से होता है। तो ऐसा हो सकता है कि आपके सप्लायर ने क्या किया हो कि E invoice तो जनरेट कर दिया हो, but while filing his G S T R one they have deleted और modify your invoices, that's why the same invoice is not appearing in your G S T R two A, right? So GSTR one is the base document for GSTR two A. And further one thing they have also clarified कि जो E-Invoicing का जो वहाँ पे QR Code होता है उसको आप NIC की साइट पे जाके या फिर जो इनकी QR Code की ऐप है उससे वेरीफाई कर सकते हैं कि इन्होंने एक्चुअली वो जनरेट किया है कि नहीं किया है। अगला है कि कुछ ऐसे E-Invoicing है जो, अ, रिपोर्ट कर दिए हैं बट वो आपके GSTR one में ऑटो पॉपुलेट नहीं हुए या हुए हैं तो गलत हुए हैं। सो आपका GSTR one और E-Invoicing का डेटा मिसमैच हो रहा है, although you have corrected, correctly reported the same on the e invoicing portal. तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन ये है कि आपको टिकट रेस करना है GSTN के सेल्फ सर्विस पोर्टल पे, उसके बाद वो बैकएंड से उसको ठीक कर देंगे। The next point is कि table of the GSTR one में ऑटो पॉपुलेट हो जाता है E-Invoicing का डेटा, लेकिन वो कह रहे हैं कि I want to delete my all the data and upload afresh, तो क्या मैं कर सकता हूँ कि मुझे पूरा डेटा डिलीट करना है जो इनवॉइस पोर्टल से आया है? तो उन्होंने बोला कि अब GSTR one में एक रीसेट का बटन है, तो आप रीसेट का बटन यूज करके सारा डेटा डिलीट कर सकते हैं। पहली चीज, अगर आप सारा डेटा डिलीट नहीं करना चाहते, कुछ स्पेसिफिक डेटा डिलीट करना चाहते हैं, कुछ स्पेसिफिक इनवॉइस डिलीट करना चाहते हैं, तो स्पेसिफिकली आप उस टेबल में जाएंगे और डिलीट का बटन यूज करके स्पेसिफिक इनवॉइस को डिलीट कर देंगे। तो यानी कि you can delete the data, there is no harm in that, right? Okay, so here the presentation is end from my side, but the point is कि, uh, अगर आपको कोई भी इशू होता है, कोई भी डाउट होता है, तो मेरे जितने भी कॉन्टैक्ट्स लिंक हैं, for example my mail ID और my LinkedIn ID is given in the description box, तो आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं और मेरे को रीच आउट कर सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.